ये Amethi का पन्हौना बाजार है और यहाँ पर नवरात्र के पहले दिन मृतक सुनील कुमार अपनी पत्नी के साथ और अपनी दो बेटियों के साथ यहाँ इसी मकान में रहते थे। लेकिन शाम के सात बजे हमलावर आते हैं और उन पर हमला करते हैं। जी हाँ, ये अहोरवा भवानी मंदिर का मार्ग है, बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। नवरात्र के दिन पूजा पाठ हो रही थी, आवाज आ रही थी वहां से, और बगल में दुर्गा का पंडाल है दूसरी साइड में, तो आवाज बहुत तेज थी और ऐसे में हमलावर आते हैं और इस सकरी गली से अंदर जाते हैं मकान के। मृतक जो सुनील कुमार हैं अपनी पत्नी और बच्चियों के साथ घर के अंदर होते हैं, गोलियां चलती हैं और चूंकि आवाज बहुत थी इसलिए आवाज बाहर नहीं आती है। जो मृतक सुनील कुमार हैं वो अध्यापक रहे हैं और आपसी रंजिश का मामला बताया जाता है, क्योंकि पुलिस इसी मामले पर आगे बढ़ रही है। चंदन वर्मा के ऊपर सुनील कुमार की पत्नी ने कोतवाली रायबरेली में एफ I R भी कराया हुआ है और ऐसे में यहां पर एक जिंदा का कारतूस और नौ खोखे बरामद किए गए हैं। पुलिस अभी चंदन वर्मा या दूसरे आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई है। ये घटना स्थल है, लेकिन पुलिस अभी तफ्तीश में, जांच में लगी हुई है। ये Amethi का पुन्हौना बाजार है और थाना शिवरतनगंज है। जी हाँ, इसी जगह पर कल शाम सात बजे गोली चलती है और मृतक सुनील कुमार अपनी पत्नी के साथ और अपनी दो बेटियों के साथ मारे जाते हैं। ये अहोरवा मंदिर है और साथ ही साथ पंडाल है दुर्गा जी का, और नवरात्र के पहला दिन होने की वजह से यहाँ पूजा पाठ और ढोल नगाड़े बज रहे थे और गोलियों की आवाज बाहर नहीं सुनाई पड़ती है। इस मकान के अंदर इस सकरी गली से जो अपराधी हैं अंदर जाते हैं। सुनील कुमार अपनी पत्नी और बच्चियों के साथ अंदर थे, उन पर गोलियां चलती हैं। यहां पर एक जिंदा कारतूस और नौ खोखे बरामद हुए हैं। जांच बढ़ रही है आपसी रंजिश की तरफ, यानी जो चंदन वर्मा है आरोपी, उसके खिलाफ जो मृतक सुनील कुमार है उनकी पत्नी ने रायबरेली कोतवाली में मुकदमा दर्ज कराया है, एफ I R दर्ज कराया है। जांच आगे बढ़ रही है, तफ्तीश आगे बढ़ी है, लेकिन अभी जो अपराधी हैं, जो मुख्य आरोपी हैं, वो पकड़े नहीं गए हैं। कैमरामैन हरिओम के साथ Viresh Pandey, Amethi।
What does Haryana's youth want?
What's the political mood of the region? Will these assembly elections correspond to Lok Sabha election results?
सरकार बनेगी तो छत्तीस बरादरियों की सरकार बनेगी। राम राम।
Who will have the last laugh? Will it be Nayab Singh Saini of B J P?
Or Bhupinder Singh Hooda from Congress will turn the tables this time.
Haryana में मौजूद है हम इस वक्त।
Get to know the ground reality of the Haryana elections twenty twenty-four with real-time updates in your language and your preferred platform only on A B P Live Election Center. Sahi information, har election.